Hi friends, good morning, wonderful good morning to all of you. कैसे हैं सभी लोग? एक बार जल्दी से गाइस बता देंगे कैसे हैं आप लोग। I hope so कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है JHARKHAND EDUCATION HUB में। मैं हूं आपका जीएस एजुकेटर रितेश और आज है 25 जुलाई। तो 25 जुलाई से झारखंड के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे, आज के इस क्लास में हम उन करंट अफेयर्स के बारे में प्रॉपर डिटेल में देखने वाले हैं। जैसा कि आप लोग सभी को पता होगा, आप लोग सभी जानते हैं कि डेली ये सुबह 5 बजे क्लास होती है और इस क्लास में हम लोग क्या करते हैं, तो इस क्लास में हम लोग झारखंड के करंट अफेयर्स के बारे में देखते हैं और झारखंड में क्या कुछ हो रहा है, झारखंड में क्या कुछ चल रहा है, इसके बारे में इस क्लास के थ्रू समझने का प्रयास करते हैं। तो जल्दी से एक बार आप लोग क्लास को लाइक कर देंगे और चलते हैं हम अपने क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं झारखंड के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के बारे में। तो क्लास को एक बार जल्दी से लाइक कर दिए। अगर इस क्लास के पीडीएफ की बात करेंगे तो इस क्लास का जो पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिलेगा। आज के इस क्लास में हम लोग जितने सारे करंट अफेयर्स के बारे में बात करेंगे, जितने सारे फैक्ट के बारे में बात करेंगे, जितने भी सारे पॉइंट के बारे में बात करेंगे, प्रॉपर सभी चीजों का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। पीडीएफ आपको कहां पे मिलेगा, तो पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। इस क्लास के नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक जो है दिया गया है और उस लिंक के थ्रू आप आसानी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जो है वो कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम अपने क्लास को शुरू करते हैं। आज के इस क्लास में हम लोग ना केवल झारखंड के करंट अफेयर्स को देखेंगे बल्कि उन करंट अफेयर्स के फैक्ट के बारे में भी बात करेंगे और साथ ही साथ हम लोग स्टैटिक जीके को भी रिलेट करते हुए चलेंगे ताकि सभी चीजें आपको आसानी से समझ में आ सके। आइए बात करते हैं कि आज के इस क्लास में हम लोग किन किन चीजों के बारे में देखने वाले हैं, कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं जिनके बारे में आज के इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे कि झारखंड में जल्द ही स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा। तो कहां पे स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा, क्या है स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय और इसका निर्माण झारखंड में क्यों किया जाएगा, इसके बारे में आज हम लोग प्रॉपर डिटेल में देखने वाले हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि जल्द ही जसीडीह स्टेशन का पुनर्विकास किया जाएगा, यानी जसीडीह स्टेशन का रीडेवलपमेंट किया जाएगा। जसीडीह स्टेशन कहां पे है? देवघर जिले में है। और क्यों आखिर जसीडीह स्टेशन का रीडेवलपमेंट जो है किया जाएगा, इसके पीछे का कारण क्या है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत झारखंड के 4 जिलों के उत्पाद का प्रोडक्ट का चयन जो है वो किया गया है। तो कौन कौन से झारखंड के 4 जिले हैं और उन जिलों के उत्पाद क्या क्या हैं, ठीक है। तो one district one product award के लिए झारखंड के 4 जिलों का जो प्रोडक्ट है उनका चयन किया गया है। तो उन जिलों के बारे में जानेंगे और उन जिलों के उत्पाद के बारे में भी हम लोग आज बात करने वाले हैं। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे कि जल्द ही झारखंड में राष्ट्रीय आदिवासी महोत्सव का आयोजन भी किया जाएगा। इसके बारे में आपको एक दो क्लास पहले ही बताया गया है, लेकिन अब जो है डेट और प्लेस दोनों ही अनाउंस कर दिया गया है झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा। तो आज हम लोग इसके बारे में भी बात करने वाले हैं कि जल्द ही राष्ट्रीय आदिवासी महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। तो कब जो है राष्ट्रीय आदिवासी महोत्सव का झारखंड में आयोजन किया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि झारखंड में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना की शुरुआत हुई है। तो किनके द्वारा झारखंड में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना की शुरुआत किया गया है, क्या है मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना और इसके तहत झारखंड के लोगों को क्या क्या लाभ मिलेगा, तो इन सब चीजों के बारे में आज हम लोग बात करेंगे, आज हम लोग चर्चा करेंगे और इन करंट अफेयर्स के बारे में आज के इस क्लास में प्रॉपर डिटेल में देखने वाले हैं। तो एक बार जल्दी से आप लोग क्लास को लाइक कर दें, ठीक है, क्लास को एक बार लाइक कर दें। आइए क्लास को हम लोग शुरू करते हैं और देखते हैं आज के हमारे पहले करंट अफेयर के बारे में। किस राज्य में स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का स्थापना किया जाएगा? स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय क्या होता है, स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय और इसका स्थापना जो है कहां पे किया जाएगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। I hope तो कि आप लोग क्वेश्चन जो है अभी तक देख चुके होंगे। बात करेंगे स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की, तो झारखंड में इसका निर्माण किया जाएगा। हम लोग पहले भी बात किए कि झारखंड में स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, झारखंड। झारखंड में स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा। स्वास्थ्य सेवाओं को क्या किया जाएगा? स्वास्थ्य सेवाओं को सुधार करने के लिए और स्वास्थ्य सेवाओं को लोगों तक पहुंचाने के लिए ही स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा। झारखंड में स्वास्थ्य सेवाओं का सुधार करने के लिए और स्वास्थ्य सेवाओं लोगों तक पहुंचाने के लिए क्या किया जाएगा? स्पेशली स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा। और इस विश्वविद्यालय में क्या होगा? तो इस विश्वविद्यालय में लोगों को क्या किया जाएगा? तो लोगों को नई नई चीजों का प्रशिक्षण दिया जाएगा, लोगों को नई नई चीजों की ट्रेनिंग दी जाएगी। किन लोगों को दी जाएगी? आपको और हमको दी जाएगी क्या? नहीं, जो लोग स्वास्थ्य के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, जैसे डॉक्टर, जैसे नर्स, जैसे कंपाउंडर, जैसे मेडिकल के स्टूडेंट्स, जैसे नर्सिंग के स्टूडेंट्स, तो जो लोग स्वास्थ्य के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उन लोगों को यहाँ पे नई नई चीजों का ट्रेनिंग दिया जाएगा, प्रशिक्षण दी जाएगी और स्वास्थ्य सेवाओं में लगातार जो है सुधार किया जाएगा। और स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करने के लिए ही झारखंड में स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा। कहां पे किया जाएगा तो बात करेंगे इसके निर्माण की। इसके निर्माण का अभी तक कोई भी प्लेस डिसाइड नहीं किया गया है, यानी जगह को अभी तय नहीं किया गया है कि इसका निर्माण दुमका में किया जाएगा कि रांची में किया जाएगा कि धनबाद में किया जाएगा कि हजारीबाग में किया जाएगा, कहां पे इसका निर्माण किया जाएगा इसके बारे में अभी बताया नहीं गया है। लेकिन आप लोग मोटे मोटे तौर पर यह मान के चलिए कि Ranchi is the capital of Jharkhand, Jharkhand की राजधानी है रांची, तो मेनली पॉसिबिलिटी यही है कि रांची में ही शायद इसका निर्माण किया जाए। लेकिन ऑफिशियली ये अनाउंस नहीं किया गया है कि स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण जो है कहां पे किया जाएगा। पॉसिबिलिटी है कि रांची में इसका निर्माण किया जा सकता है, ठीक है। तो आप लोग यही मान के चलिए कि रांची में ही इसका निर्माण किया जाएगा। जल्द ही स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा झारखंड में। झारखंड विधानसभा से स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक को पास किया जाएगा। अभी हम लोग देखेंगे कुछ दिनों में झारखंड विधानसभा में जो मॉनसून सेशन है वो शुरू होने वाला है, ठीक है। झारखंड विधानसभा की बात करेंगे, कुछ ही दिनों में मॉनसून सेशन जो है शुरू होने वाला है। सेशन कितने हैं? 3 सेशन होते हैं, BMW, ठीक है, बजट, मॉनसून और विंटर। बजट सेशन जो है हो चुका है, जहां पे झारखंड के बजट को पेश किया गया था। फरवरी और मार्च के महीने में बजट सेशन का आयोजन किया गया था। अब जो है जुलाई अगस्त के महीने में मॉनसून सेशन का आयोजन किया जाएगा। तो उसी मॉनसून सेशन में एक विधेयक जो है झारखंड सरकार के द्वारा लाया जाएगा और इस विधेयक का नाम होगा, कौन सा विधेयक? तो इस विधेयक का नाम होगा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक। और इस विधेयक को झारखंड विधानसभा में पास करने के बाद ऑफिशियली अनाउंस किया जाएगा कि स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण जो है झारखंड में किया जाएगा। तो झारखंड सरकार के द्वारा यह फैसला अभी लिया गया है कि इसका निर्माण किया जाएगा। जल्द ही झारखंड विधानसभा में इसे पेश किया जाएगा और झारखंड विधानसभा में इसे पास किया जाएगा। जब झारखंड विधानसभा में ये विधेयक पास हो जाएगा उसके बाद झारखंड सरकार क्या करेगी, तो ऑफिशियली अनाउंस कर देगी कि इसका निर्माण जो है कहां पे किया जाएगा, इसके निर्माण के लिए कितने अमाउंट को खर्चा किया जाएगा, कितने एकड़ भूमि पर इसका निर्माण किया जाएगा। तो जो भी डिटेल्स हैं वो डिटेल्स जो है झारखंड सरकार शेयर करेगी। अभी जो है झारखंड सरकार के द्वारा स्पेशली मतलब ऑफिशियली कुछ भी नहीं कहा गया है, ठीक है। तो बस आप लोग ये जान के रखिए कि झारखंड में स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा।
स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की बात करेंगे तो बिहार में है, राजस्थान में है, कई और ऐसे राज्य हैं जहां पे इसका निर्माण किया गया है। झारखंड में एक भी विश्वविद्यालय ऐसा नहीं है, यानी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का निर्माण झारखंड में नहीं किया गया है। झारखंड का ये पहला विश्वविद्यालय होगा। ठीक है, चलिए अगर आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, झारखंड। और आप लोग अगर चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट अच्छे से ले सकते हैं। आइए आगे बात करते हैं। हाल ही में झारखंड के किस स्टेशन का पुनर्विकास किया जाएगा, यानी झारखंड के कौन से स्टेशन का रीडेवलपमेंट किया जाएगा? झारखंड के कौन से स्टेशन का, तो हम लोग पहले ही देखें, जसीडीह स्टेशन का रीडेवलपमेंट यानी पुनर्विकास किया जाएगा। जसीडीह स्टेशन कहां पे है? तो देवघर जिले में है जसीडीह स्टेशन। ठीक है, तो आप लोग सभी लोग जानते होंगे, हालांकि सावन का महीना चल रहा है, जसीडीह स्टेशन में भीड़ जो है काफी बढ़ गई है। आपको बैद्यनाथ धाम जाने के लिए मेनली जो है जसीडीह स्टेशन में ही उतरना होता है। जसीडीह स्टेशन से थोड़ी ही दूर पर बैद्यनाथ धाम मंदिर जो है वो स्थित है। ठीक है, तो जसीडीह स्टेशन का रीडेवलपमेंट किया जाएगा, पुनर्विकास किया जाएगा। अब आप लोग बोलेंगे सर क्यों बाबा बैद्यनाथ धाम में भीड़ हो रही है, बैद्यनाथ धाम लोग जा रहे हैं, इसीलिए जसीडीह स्टेशन का पुनर्विकास किया जाएगा क्या? ऐसा नहीं है। तो कैसा है, झारखंड को दो नए वंदे भारत ट्रेन मिलने वाले हैं। झारखंड का पहला वंदे भारत ट्रेन शुरू हो चुका है, रांची पटना वंदे भारत ट्रेन, लेकिन दो नए वंदे भारत ट्रेन जो है शुरू हो रहे हैं। स्पेशली झारखंड से नहीं शुरू हो रहे हैं ये वंदे भारत ट्रेन जो है कहां से कहां शुरू हो रहे हैं, तो एक वंदे भारत ट्रेन शुरू हो रहा है आसनसोल से वाराणसी तक। आसनसोल कहां पे है? तो आसनसोल आप लोग सभी I hope so जानते होंगे, झारखंड बॉर्डर के पास ही है, पश्चिम बंगाल में। ठीक है, और दूसरा वाराणसी कहां पे है? तो उत्तर प्रदेश में। तो आसनसोल से लेकर वाराणसी तक एक वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत भारत सरकार के द्वारा किया जा रहा है। साथ ही साथ हावड़ा से लेकर पटना तक दूसरा वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत भारत सरकार कर रही है। तो हावड़ा पटना और आसनसोल वाराणसी दो वंदे भारत ट्रेन जो है भारत सरकार शुरू कर रही है। और ये दोनों वंदे भारत ट्रेन का जो ठहराव है, जो स्टॉपेज है, वो जसीडीह स्टेशन में दिया गया है। यानी ये दोनों ट्रेन जो है जसीडीह स्टेशन से होके पार होगी और जसीडीह स्टेशन पे ये दोनों वंदे भारत जो है रुकेगी। इसीलिए जसीडीह स्टेशन को रीडेवलपमेंट किया जाएगा, जसीडीह स्टेशन का विकास किया जाएगा, ताकि जो भी लोग जो है जसीडीह स्टेशन में आए उनको एक अच्छा फील जो है हो।
और झारखंड के बारे में उनकी जो थिंकिंग है वो पॉजिटिव आए, इसीलिए जसीडीह स्टेशन का डेवलपमेंट जो है वो किया जाएगा। हालांकि वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत अगर की जाती है और इनका ठहराव अगर जसीडीह स्टेशन में दिया जाता है तो देवघर जिला जो है टूरिज्म के रूप में बहुत आगे बढ़ जाएगा। ठीक है, इसीलिए यह भी एक बहुत बड़ा कारण है जिसके कारण से जसीडीह स्टेशन का रीडेवलपमेंट जो है वो किया जाने वाला है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जसीडीह स्टेशन कहां पे है? देवघर जिले में है। ठीक है, बात करेंगे दो वंदे भारत ट्रेन की, तो आप यहां पे देखेंगे वाराणसी आसनसोल वंदे भारत ट्रेन को चलाया जाएगा, वाराणसी आसनसोल, और साथ ही साथ आप देखेंगे हावड़ा से पटना के बीच में भी वंदे भारत ट्रेन को चलाया जाएगा। तो वाराणसी आसनसोल और हावड़ा पटना, ठीक है, वाराणसी आसनसोल हावड़ा पटना दो वंदे भारत ट्रेन को चलाया जाएगा। और दोनों वंदे भारत ट्रेन का ठहराव जो है वो कहां पे दिया गया है? दोनों वंदे भारत ट्रेन का जो ठहराव है वो जसीडीह स्टेशन में दिया गया है, इसीलिए जसीडीह स्टेशन को रीडेवलपमेंट किया जाएगा। क्यों किया जाएगा? क्योंकि जसीडीह स्टेशन जो है ज्यादा विकसित नहीं है। ठीक है, जैसे बात करेंगे धनबाद स्टेशन की, बात करेंगे रांची स्टेशन की, तो इस तरीके से जसीडीह स्टेशन ज्यादा विकसित नहीं है, इसीलिए उसका विकास जो है वो किया जाएगा। ठीक है, आइए, तो जसीडीह स्टेशन आप लोग जानते होंगे देवघर जिले में है ये। ठीक है, चलिए, वंदे भारत ट्रेन, दो वंदे भारत ट्रेन, और आप लोग देख पा रहे हैं कि भारत सरकार के द्वारा वंदे भारत ट्रेन का नया कलर जो है वो लॉन्च किया गया है। भारत सरकार के द्वारा वंदे भारत ट्रेन का एक नया कलर लॉन्च किया गया है, तो आप ये कलर देख सकते हैं। कौन सा कलर है? तो अब तक आप जो है वंदे भारत ट्रेन को व्हाइट और ब्लू के कलर में ही देखते थे, अब जो है आपको व्हाइट और सैफरॉन के कलर में भी देखने को मिलेगा, यानी भगवा कलर में भी आपको अब जो है वंदे भारत ट्रेन देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए, और ये वंदे भारत ट्रेन जो है, ये भगवा कलर का जो वंदे भारत ट्रेन दिख रहा है आपको, मे बी क्वाइट पॉसिबल है कि उत्तर प्रदेश से जो भी वंदे भारत ट्रेन अब शुरू किए जाएंगे वो जो है भगवा कलर से ही शुरू किए जाएंगे, ऐसा पॉसिबिलिटी माना जा रहा है। हालांकि इसमें रियलिटी है या फिर नहीं है ये तो जब वंदे भारत ट्रेन शुरू होगा उसके बाद हम लोग जानेंगे, लेकिन ऐसा अभी पॉसिबिलिटी माना जा रहा है। आपको बार बार ये बताया जा रहा है कि ये बस पॉसिबिलिटी है, ये ऑफिशियली अनाउंस किया गया नहीं है कि उत्तर प्रदेश से जितने भी वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत की जाएगी वो सैफरॉन कलर का यानी भगवा कलर का ही होगा। हालांकि पॉसिबिलिटी ऐसा माना जा रहा है। चलिए आगे बात करते हैं।
वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत झारखंड के कितने जिलों के उत्पाद को अवार्ड के लिए चयन किया गया है? वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट यानी एक जिला एक उत्पाद। अगर बात करेंगे एक जिला एक उत्पाद की, तो आपको पता होगा कि भारत के जितने भी सारे जिले हैं उन सभी जिले का चयन जो है, उन सभी जिलों से किसी ना किसी प्रोडक्ट का चयन किया गया है। जैसे मानते हैं झारखंड की, झारखंड में टोटल कितने जिले हैं? झारखंड में टोटल जो है 24 जिले हैं। तो इन 24 जिले का जो एक प्रोडक्ट है उसका चयन किया गया है, यानी 24 जिले के 24 प्रोडक्ट का चयन किया गया है। झारखंड में हर जिले का एक प्रोडक्ट का चयन किया गया है। जैसे बात करेंगे देवघर की, तो देवघर जिले का सबसे फेमस क्या है? पेड़ा। वहीं पे बात करेंगे दुमका की, तो दुमका जिले में भी सबसे फेमस क्या है? पेड़ा। देवघर और दुमका, क्योंकि देवघर में बैद्यनाथ धाम है और दुमका में बासुकीनाथ धाम है। दोनों मंदिर होने के कारण दोनों जिले से पेड़ा जो है वो बहुत ही ज्यादा फेमस है, तो दोनों जिले के पेड़ा का चयन किया गया है। ठीक है, हजारीबाग की बात करेंगे तो सोहराई पेंटिंग हजारीबाग के लिए फेमस है। बात करेंगे सरायकेला खरसावां की, तो सिल्क की साड़ियां सरायकेला के लिए फेमस है। ऐसे हर जिले का एक उत्पाद का चयन किया गया है। इसमें से झारखंड के 4 जिले के जो उत्पाद हैं, 4 जिलों के जो प्रोडक्ट हैं, उनका चयन जो है नेशनल अवार्ड के लिए किया गया है। आइए बात करते हैं, ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 4। क्या सही आंसर होगा? 4। देखिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट यानी एक जिला एक उत्पाद के तहत झारखंड के 4 जिलों के उत्पाद का चयन जो है किया गया है। हजारीबाग की बात करेंगे, हजारीबाग की सोहराय पेंटिंग, ठीक है, सोहराय पेंटिंग की बात करेंगे तो ये जो सोहराय पेंटिंग आप देख रहे हैं इसे जीआई टैग भी मिला है। सोहराय पेंटिंग को जीआई टैग मिला है, इसे आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, सोहराय पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है। तो हजारीबाग की सोहराय पेंटिंग का चयन किया गया है अवार्ड के लिए। वहीं पे बात करेंगे चतरा की, तो चतरा के सब्जी का चयन किया गया है। सरायकेला खरसावां की सिल्क की साड़ियों का चयन किया गया है। लातेहार की महुआ, महुआ कितने लोग पीते हैं? लातेहार की महुआ का चयन जो है वो किया गया है। तो झारखंड के 4 जिलों के प्रोडक्ट का, 4 जिलों के उत्पाद का चयन जो है नेशनल अवार्ड के लिए किया गया है। अगर बात करेंगे पूरे देश की, तो पूरे देश के 1093, 1093 यानी 1093 प्रोडक्ट का चयन जो है नेशनल अवार्ड के लिए किया गया है पूरे देश से। ठीक है, पूरे देश से इसकी बात कर रहे हैं।
तो आप इस चीज को याद रखेंगे, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, एक जिला एक उत्पाद के तहत झारखंड के 4 जिलों के उत्पाद का जो चयन है वो नेशनल अवार्ड के लिए किया गया है। One district one product award के नाम से इसे जो है वो जाना जाता है। ठीक है, तो आप इस चीज को याद रखेंगे, पूरे देश से 1093 प्रोडक्ट्स का चयन जो है वो किया गया है। चलिए यहां तक क्लियर है। हाल ही में कब आदिवासी महोत्सव का आयोजन किया जाएगा? तो पिछले एक दो क्लास में आपको ये बताया गया था कि आदिवासी महोत्सव का आयोजन जो है वो किया जाएगा। कब किया जाएगा? 9 और 10 अगस्त को किया जाएगा। 9 अगस्त को इसकी शुरुआत की जाएगी। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बारे में हम लोग बात किए थे और बात करेंगे आदिवासी महोत्सव की, तो इसमें एक समारोह का आयोजन किया जाएगा और ये जो समारोह है ये रांची में आयोजित किया जाएगा। कहां पे? बिरसा मुंडा म्यूजियम में। रांची में बिरसा मुंडा म्यूजियम है, बिरसा मुंडा संग्रहालय है और इसी बिरसा मुंडा म्यूजियम में इस समारोह का आयोजन किया जाएगा आदिवासी महोत्सव की। बात करेंगे 9 अगस्त को ही क्यों इसका आयोजन किया जाएगा, तो आप लोगों को याद होना चाहिए 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस जो है मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? विश्व आदिवासी दिवस यानी वर्ल्ड आदिवासी डे। कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष 9 अगस्त को मनाया जाता है। किसके द्वारा? यूएन के द्वारा यानी यूनाइटेड नेशन के द्वारा, ठीक है, मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। तो 9 अगस्त इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करेंगे 9 और 10 अगस्त को इसका आयोजन किया जाएगा। कहां पे? रांची के बिरसा मुंडा म्यूजियम में। तो राष्ट्रीय आदिवासी महोत्सव का आयोजन जो है 9 अगस्त को किया जाएगा। क्यों? क्योंकि 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस जो है वो मनाया जाता है। ठीक है, आइए आगे बात करते हैं। हाल ही में किनके द्वारा मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना की शुरुआत किया गया है? तो झारखंड के मुख्यमंत्री किनके द्वारा? हेमंत सोरेन के द्वारा मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना की शुरुआत की गई है। हालांकि हम लोग अभी देखें मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत भी हेमंत सोरेन के द्वारा किया गया है। अब जो है मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना, ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा हेमंत सोरेन। ऑप्शन ए मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना और मुख्यमंत्री सारथी योजना दोनों की शुरुआत हेमंत सोरेन के द्वारा ही शुरू किया गया है। इसमें झारखंड के जो किसान है, झारखंड के किसानों को गौ पालन, बकरी पालन, मुर्गी पालन, बतख पालन आदि को बढ़ावा दिया जाएगा। और झारखंड के किसान अगर इन चीजों का पालन करते हैं, यानी गौ पालन करते हैं, बकरी पालन करते हैं, मुर्गी पालन करते हैं, बतख पालन करते हैं, तो 50 से लेकर 90% तक उन्हें जो है सब्सिडी दिया जाएगा। झारखंड के किसानों को जो जो है इन जानवरों का पालन करेगी उन्हें जो है 50 से लेकर 90% तक सब्सिडी जो है झारखंड सरकार देगी। तो मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना, इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी के द्वारा किया गया है झारखंड में। और कुछ दिनों पहले इनके द्वारा क्या तो मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत भी किया गया था। दोनों को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए देखिए ये जो क्वेश्चन है, सबसे पहले बात करते हैं कि आज का क्लास आपको सही लगा, आज का क्लास आपको अच्छा लगा और सारे करंट अफेयर्स आपको समझ में आए अच्छे से। अगर सारे करंट अफेयर्स आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं तो एक बार वीडियो को लाइक कर दे, प्लीज एक बार वीडियो को लाइक कर दे। वीडियो को लाइक करना ना भूले। क्लास अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दे। आइए बात करते हैं कल के क्लास की। तो कल का जो क्लास हुआ था उस क्लास में आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन कुछ यूं था कि बिरसा मुंडा एयरपोर्ट का निर्देशक किसे बनाया गया है। तो बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के निर्देशक अब तक कौन थे? केएल अग्रवाल थे। अब इनकी जगह पे रामनाथ सिंह को बिरसा मुंडा एयरपोर्ट का निर्देशक जो है वो बनाया गया है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, रामनाथ सिंह बिरसा मुंडा एयरपोर्ट का ये बनाया गया है निर्देशक रामनाथ सिंह को, ठीक है। और आप लोग सभी ने इसका बिल्कुल सही आंसर कमेंट करके बताया था। चलिए आज के लिए आपका क्वेश्चन देखते हैं। तो आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य में मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत कब किया गया है, जिसके बारे में अभी हम लोग बात कर रहे थे। तो मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत कब किया गया है, किनके द्वारा किया गया है और क्या है मुख्यमंत्री सारथी योजना, तो इसके बारे में आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। आंसर तो आप लोग कमेंट करके बताएं, लेकिन इसके बारे में और डिटेल में लिखने का आप लोग प्रयास करें, ठीक है। आप जितना जानते हैं उतना लिखने का प्रयास करें। आइए अब बताइए क्लास आपको कैसा लगा? क्लास अच्छा लगा? सभी चीजें आपको समझ में आई? झारखंड के करंट अफेयर्स आसानी से समझ में आए? झारखंड के करंट अफेयर्स आपको याद हो गए? ऐसा हुआ? चलिए तो एक बार क्लास को लाइक कर दें। अगर सभी चीजें आपको अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक करना ना भूलें, क्लास को लाइक जरूर से कर दें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं इसके बाद सुबह 9 बजे के क्लास में झारखंड ज्योग्राफी के साथ, और उस क्लास में हम लोग झारखंड की ज्योग्राफी के बारे में देख रहे थे, ठीक है। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सुबह 9 बजे के क्लास में, और वहां पे आइए झारखंड ज्योग्राफी के बारे में डिटेल में देखिए, और झारखंड ज्योग्राफी को हम लोग धीरे धीरे कंप्लीट जो है वो करने वाले हैं। आज झारखंड ज्योग्राफी का तीसरा क्लास होने वाला है, तो आप लोग सब जरूर वहां पे आए, ठीक है। तो मिलते हैं आप लोगों से सुबह 9 बजे के क्लास में। तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है। टेक केयर, अपना ध्यान रखें और बाय बाय।